दोस्तों नमस्ते, चैनल में आप सबका स्वागत है। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे हैं। मेरा चैनल Snehanshu Bhowmick astrology में आप लोगों को जितना हो सके उतना astrology के रिगार्डिंग, आपकी पर्सनल रीडिंग के रिगार्डिंग मदद करने की कोशिश करता हूँ। अगर आप लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए। अगर वीडियोस पसंद आते हैं तो वीडियोस लाइक करिए। साइमल्टेनियसली बोलूँगा जी कि तीस अक्टूबर तक की सिलेक्शन प्रोसेस था, एक जो पंद्रह दिन का राउंड चलता है मेरा फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग का, तो वहाँ तीस अक्टूबर तक जिन जिन की रीडिंग हो जिन जिन की कुंडली आई है उनमें से जिन जिन की रीडिंग होगी वो प्रोसेस शुरू हो चुका है। आज कुछ कुंडलीज की रीडिंग होगी, इसी वीडियो में मल्टीपल कुंडलीज की रीडिंग करने की कोशिश करूँगा। और ये बोलना चाहूँगा जी कि अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आप भी अगर अपनी कुंडली रीड करवाना चाहते हैं तो सिलेक्टेड कुंडलीज की, रिपीट कर देता हूँ, सिलेक्टेड कुंडलीज की फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग होती है। अगर आप करवाना चाहते हैं तो आप भी मेरे को व्हाट्सएप जो डिस्क्रिप्शन में नंबर है उस पर सिर्फ उस पर व्हाट्सएप ड्रॉप करिएगा, सिर्फ व्हाट्सएप एंटरटेन करता हूँ मैं, कॉल मत करिएगा अगर आपको फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करानी है, क्योंकि मल्टीपल कॉल्स आते हैं तो मैं बार बार सारे कॉल्स अटेंड नहीं कर पाता हूँ। तो अगर फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करवानी है तो आप व्हाट्सएप ड्रॉप कर दीजिए, मैं डिटेल्स प्रोवाइड कर दूँगा, जैसे date of birth, time, place, नाम, जेंडर, अपने दो सवाल, क्योंकि फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग में दो सवाल के ही जवाब देता हूँ, तो अपने दो सवाल और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और उसका स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा व्हाट्सएप पे। तो ये सब डिटेल्स मैं व्हाट्सएप पे भी बोल दूंगा, बाकी अगर आप चाहते हैं तो आप करा, कर सकते हैं, ये सारे डिटेल्स डायरेक्ट भेज सकते हैं व्हाट्सएप पे, चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। पंद्रह नवंबर का नेक्स्ट राउंड चल रहा है, उसमें अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट होती है तो आपकी रीडिंग हो जाएगी। पर्सनल रीडिंग भी अगर आप कराना चाहते हैं, अगर अपनी पर्सनल रीडिंग करवाने की आपको इंटरेस्ट है तो आप कॉल कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। व्हाट्सएप कॉल जो आपको सही लगे वो करा कर सकते हैं। पर्सनल रीडिंग भी होती है क्योंकि उसमें फिर वीडियो नहीं बनती है और आपको ओवरऑल kundli reading होती है, तो उसमें आपके सवालों के ज़्यादा जवाब मिलते हैं। इसमें तो सिर्फ दो सवालों के जवाब मिलते हैं और वो भी पर्टिकुलर सवाल होते हैं तो उनके जवाब मिलते हैं। फिर सिलेक्शन प्रोसेस है, तो आपकी मर्जी है उसमें जो आपको सही लगे। चैनल सब्सक्राइब करिएगा अगर वीडियोस लाइक कर पसंद आ रहा है तो। फिर से बोल रहा हूँ, सॉरी। तो आज जो मल्टीपल kundli reading हो रही है उसमें जो एक पहली कुंडली है वो चंद्रानी जी की है। चंद्रानी जी की ये कुंडली है, अगर आप देख सकते हैं तो चंद्रानी जी अगर आपको दिख रहा है तो ये आपकी कुंडली है। अगर आप वर्गो लगन की हैं और आपके मल्टीपल प्लेसेस में बता देता हूँ कौन कहाँ पे बैठा हुआ है। चंद्रा जी आपकी जो मार्स है वो सेकंड हाउस में बैठा है, बुध और केतु फिफ्थ हाउस में बैठा है। आपका लगन वर्गो है और शनि डेबिलिटेटेड होके एट्थ हाउस में बैठा है और जुपिटर भी बैठा हुआ है एट्थ हाउस में। सन टेंथ हाउस में बैठा है, वीनस, मरकरी और राहु इलेवेंथ हाउस में बैठे हैं। ठीक है, अब बात ये होती है जी कि आपने सवाल पूछा मैरिड लाइफ कैसे रहेगी, जो पार्टनर है उससे शादी होगी कि नहीं होगी और लव मैरिज होगी या अरेंज मैरिज होगी।
चंद्रानी जी देखिए ऐसा है, और मैं सारे जो लव मैरिज वाले आते हैं, बहुत सारे आते हैं मेरे पास व्हाट्सएप पे, सर इससे मेरी शादी होगी कि नहीं होगी, मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ। एक तो भैया ऐसा है, मैं यहाँ पर्सनल रीडिंग देता हूँ, यहाँ पे कपल रीडिंग नहीं होती है, यहाँ मैचिंग वाली पॉइंट नहीं है। तो मैच कराने के लिए आपको उनका डिटेल देना पड़ता है और उसमें पर्सनल रीडिंग, ये फ्री ऑफ कॉस्ट रीडिंग नहीं होती है, वो kundli reading होती है। आपके ऊपर आपके हिसाब से मैं जो रीडिंग दे सकता हूँ वो मैं ज़रूर आपके रिलेशनशिप को लेके बोल सकता हूँ। तो उसके रिगार्डिंग मैं चंद्रानी जी आपके रिलेशनशिप के बारे में बता देता हूँ। राहु की महादशा चल रही है दो दो हज़ार बत्तीस तक चलेगी। राहु में बुध की अंतर्दशा चल रही है 2025 तक चलेगी। 2025 और 2000 राहु की अंतर्दशा महादशा महादशा जो है वो ठीक ठाक है, उतना बुरा नहीं है, ठीक है, चलेगा, इतना नहीं है जो कि कोई इफेक्ट होगा। क्योंकि देखा जाए तो ग्यारहवें घर में राहु बैठा हुआ है, ग्यारहवें घर में राहु यहाँ पे कोई नेगेटिव इफेक्ट उतना देता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। और ग्यारहवें घर में प्लैनेट शुक्र भी बैठा है और बुध भी बैठा है, तो उसका असर रहेगा, उसका इफेक्ट देगा, ठीक है। तो रिलेशनशिप वगैरह में यहाँ पे बॉयफ्रेंड वगैरह बनाने का चांसेस बन जाता है, क्योंकि राहु की महादशा चल रही है बत्तीस तक। अब बात ये होती है कि वो आप अपने रिलेशनशिप का कैसा रहेगा, शादी तक जाएगी कि नहीं जाएगी। देखिए लव मैरिज करेंगी तो बेहतर रहेगा, क्योंकि शनि बैठा है एट्थ हाउस में और शनि आपका लव का अरेंज का मतलब लव और बॉयफ्रेंड का कारक होके बैठा हुआ है एट्थ हाउस में, जो कि सेकंड है पार्टनरशिप से, सातवें घर से सेकंड है। तो अगर आप शादी करती हैं तो अपनी पसंद का करेंगी तो बेहतर रहेगा, लेकिन उसमें पेरेंट्स की भी सहमति चाहिए होगी, बिकॉज कहीं ना कहीं यहाँ पर शनि पार्टनरशिप में जो आपकी रिलेशनशिप है या शादी को लेके बात हो रही है, वहाँ पे कहीं ना कहीं हेल्थ को इशू दे रहा है, वहाँ कहीं ना कहीं हेल्थ को इशू होगा। और आप कहीं शादी कर रही हैं तो कहीं ना कहीं आपका या उनका कहीं फाइनेंशियल एक्सपेक्टेशंस है, रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं फाइनेंशियल एक्सपेक्टेशन है, शायद इसलिए भी आप लोगों का ये शादी का चल रहा है। लेकिन ये कॉम्प्लिकेटेड होगा अगर आप शादी करते हो, क्योंकि शनि डेबिलिटेटेड है, तो आपको इसको देखना पड़ेगा अपने हिसाब से और उस हिसाब से आपको शादी का डिसीजन लेना पड़ेगा। लव मैरिज कर सकती हैं आप, बिकॉज राहु के महादशा चल रही है और आप ट्वेंटी फोर प्लस हैं, तो लव मैरिज कर सकती हैं, लेकिन उसके लिए आपको उपाय करने पड़ेंगे। शनि के उपाय ज़रूर करिएगा, डॉग फिट करिएगा, डॉग फिट करेंगी तो शनि और राहु दोनों अच्छे होंगे। साइमल्टेनियसली गुरु के उपाय करिए, क्योंकि गुरु सेकंड होके बैठा है, यहाँ पे कहीं ना कहीं ऐसा भी दिखाता है जो कि आपका या आप आपसे उनके पेरेंट्स की नहीं बनेगी, पार्टनर के पेरेंट्स की, या पेरेंट्स से उनके पेरेंट्स आपके साथ रिलेशनशिप अच्छा नहीं रखेंगे। पैसे की भी कहीं ना कहीं बात हो रही है, कहीं गेन हो सकता है या लॉस भी हो सकता है। ज़्यादा चांसेस मुझे लॉस के दिखते हैं अब, लेकिन ये लॉस उनके दिखता है, आपका नहीं दिखता मेरे को। लेकिन फिर वो उसी चीज़ का शायद वो प्रॉब्लम है, क्योंकि वो शायद पैसे वाले हैं या कुछ ऐसा हो। तो ये चीज़ आपकी है रिलेशनशिप को लेके। तो मैं इतना और आगे नहीं बोलूँगा। लव मैरिज करने की कोशिश कर सकते हैं आप, लव मैरिज का बनेगा, लेकिन विथ पेरेंट्स अप्रूवल अगर करेंगी, फैमिली अप्रूवल करेंगी, फादर का अच्छा रहेगा अगर फादर के अप्रूवल से करेंगी तो। बहरहाल ये था आपकी रीडिंग और इसके रिगार्डिंग उम्मीद करता हूँ जी कि आपको अपने सवालों के जवाब मिल गया है। आपका शनि डाउन है, शनि को देख के आपको करना पड़ेगा। और अभी बुध की अंतर्दशा चल रही है तो अभी अच्छा रहेगा, 2025 तक कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। बुध की अंतर्दशा है तो उसमें आप रिलेशनशिप में जा सकते हैं, लेकिन शनि परमानेंटली डाउन है तो उसका मदद तो आपको लेनी पड़ेगी पड़ेगी। तो बहरहाल ये रहा पहली कुंडली। अब रही दूसरी कुंडली। दूसरी कुंडली अर्णव की है, अर्णव कुमार। जी हाँ अर्णव आपकी ये कुंडली है, ठीक है। आपको दिख रहा है अर्णव, आपको दिखे तो अगर प्रॉब्लम हो, आई होप आपको प्रॉब्लम नहीं है। ये अर्णव की कुंडली है। अर्णव आपके, आपका लगन जेमिनी है और आपके लगन में राहु, गुरु और शुक्र बैठे हुए हैं। सूर्य और बुध सेकंड हाउस में बैठे हुए हैं। आठ छठे घर में आपका मंगल बैठा हुआ है और सातवें घर में केतु और मून बैठा है नौ दसवें घर में और शनि बैठे हैं बारहवें घर में। अब अर्णव आपका जो यहाँ पे पॉजिटिव है जी कि आपके लगन में काफ़ी दो स्ट्रॉन्ग प्लेनेट बैठे हैं, गुरु और शुक्र बैठे हुए हैं और शुक्र और गुरु दोनों बुध के मित्र माने जाते हैं और तात्कालिक मित्रता भी है आपके आपके लगन के साथ, शुक्र बुध की लग्नेश के साथ, और सूर्य के साथ एनिमिटी है क्योंकि सेम हाउस में बैठे हैं, लेकिन तात्कालिक मित्रता शुक्र की और गुरु की है। ठीक है, आपने सवाल पूछा था sir when will you get a job, नौकरी कब मिलेगी, और दूसरा क्या प्राइवेट कंपनियां मेरे लिए अच्छी हैं कि नहीं है। मून आपके टेंथ हाउस में बैठा है और गुरु जो दसवें घर का मालिक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे गुरु आपके दसवें घर का मालिक है। ठीक है, दसवें घर का मालिक गुरु है और वो लगन में जाके बैठा है और मून आपके टेंथ हाउस में बैठा हुआ है। तो जो कर्म का मालिक है, वर्क का मालिक है और बिजनेस का भी मालिक, सेवन्थ हाउस का भी मालिक होकर गुरु अपने लगन में बैठा है। तो जॉब आपको, आप जो चाहें वो कर सकते हैं। बाकी मैं एडवाइजरी ये दूंगा कि कंसल्टेशन का काम करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, जिसमें जॉब कम बिजनेस दोनों हो, जैसे प्रॉपर्टी का काम हो जाता है या कोई भी ऐसा काम जिसमें नॉलेज रिलेटेड टीचिंग का काम हो गया या कोई भी अदर काम, मेडिसिन का काम हो गया, मेडिकल का काम हो, इंजीनियरिंग में भी आप कंसल्टेशन का काम कर सकते हैं। तो ऐसी चीज़ों में आप काम करेंगे, कम्युनिकेशन रिलेटेड काम करेंगे तो अच्छा रहेगा। ये आपकी मर्जी, आपने मुझसे पूछा नहीं है जी कि आप क्या काम करना चाहते हैं या क्या नहीं करना चाहते हैं, तो बस जो आपने पूछा मैं उसी का जवाब दूंगा। आपने जॉब पूछा, आपकी अभी महादशा वीनस की चल रही है 2033 तक चलेगी। वीनस की महादशा 2033 तक चलेगी और राहु की अंतर्दशा 2024 के जनवरी तक चलेगी और उसके बाद गुरु की अंतर्दशा चलेगी। देखिए राहु की अंतर्दशा में हो सकता है जी कि आपका मन भटवा भटकाव करे, क्योंकि यहाँ राहु का ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है, लेकिन उसका असर अच्छा रहेगा अगर दोनों का अगर देखा जाए तो शुक्र और जुपिटर के साथ, लेकिन साथ में बैठे हुए हैं तो शायद इसलिए कॉम्प्लिकेशन हो रही हो राहु के टाइम पे।
अगर राहु की जनवरी तक नौकरी नहीं मिल रही है तो इसकी उम्मीद रख लीजिए कि अगले साल 2024 में जनवरी के महीने के बाद से आपको नौकरी के चांसेस बन जाएंगे और 2024 तक 26 तक रहेंगे। और उसके बाद शनि के टाइम पे भी आपका शनि भी स्ट्रांग बैठा हुआ है तो शनि के भी स्थान पे आपको नौकरी मिलेगी। कौन सिर्फ बात यह है जी कि हो सकता है आपके बर्थ प्लेस से दूर शनि लेके जाए आपको नौकरी के रिगार्डिंग। तो आप अगर अपनी नौकरी करना चाहते हैं, प्राइवेट सेक्टर में करना चाहते हैं, कर सकते हैं। कोई भी चीज़ जो का, अब अगर आप कंसल्टेशन में जाना चाहते हैं, मून रिलेटेड या शुक्र रिलेटेड या गुरु रिलेटेड काम करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। और आपके बर्थ प्लेस से दूर आपको कहीं ना कहीं नौकरी मिलेगी। कोशिश करिए जी कि बर्थ प्लेस से कहीं दूर जाके आपका नौकरी करने की कोशिश करिए तो आपको नौकरी ज़रूर अच्छी मिलेगी, उसमें सफलता मिलने के चांसेस ज़्यादा हैं। ये कहने की कोशिश है। घर पे भी मिले या घर के आजू बाजू आस, आसपास भी मिले तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन घर से बाहर सफलता मिलने के चांसेस ज़्यादा है क्योंकि मून टेंथ हाउस में बैठा है, ठीक है। तो आपकी नौकरी 2024 में फरवरी के महीने से या जनवरी के महीने से कोशिश आप कर सकते हैं, आपको मिल जाएगी। I hope आपको दिक्कत नहीं होगी। अगर तब नहीं मिली तो कोशिश करिए मिल जाएगी। गुरु आपका लग्नेश है, सॉरी माफ़ कीजिए, लगन का दसवें घर का मालिक होकर और सातवें घर का मालिक होकर आपके लगन में बैठा है, ज़रूर मिलेगी नौकरी। उम्मीद तो यही करता हूँ मैं। महादशा शुक्र की चल रही है वो भी अच्छी है। शुक्र यहाँ पे भाग्येश का मालिक है और वैश का, तो ये भी कहीं ना कहीं आपको अपने बर्थ प्लेस से दूर नौकरी कराने का चांसेस दिखाता है, तो नौकरी बाहर ढूंढिएगा, ठीक है। अर्नब, आपकी, आपका उम्मीद करता हूँ आपके सवालों के जवाब मैंने दे दिए हैं। अब तीसरी कुंडली है अरिता, अरिते की। अरिते ये मेल है, अरिता नाम है इनका, वैसे अरिता मुखर्जी का नाम इनका नाम है। तो इनके, इनकी कुंडली ये है, अरे लियो लगन के हैं आप अरिता, और ये आपकी कुंडली है। अरित का, अरित का जो लगन है उसमें चौथे घर में शुक्र, केतु और मंगल का वास है। बुध पंचम में, पंचम घर में बैठा है जो कि अच्छा है। और सूर्य छठे घर में बैठा है। सूर्य को छठे घर की दो, आठ, आठवें, छठे आठवें बारह का दोष नहीं लगता है। तो सूर्य छुट, सूर्य छठे घर में बैठे, स्ट्रांग बैठे हुए हैं। नवांश के भी मालिक होकर सूर्य छठे घर में बैठा है। नवांश में भी सूर्य कैप्रिकॉन के ही लगन में बैठे, कैप्रिकॉन में ही बैठे हैं, ठीक है। तो ये इसका मतलब ये हुआ। साइमल्टेनियसली राहु और शनि का दसवें घर में प्रेजेंस है, वो दसवें घर में बैठे हैं। देखिए राहु और शनि दसवें घर में है, अगर देख सकते हैं तो देख सकते हैं। तो ये रहा राहु और शनि दसवें घर में है। और मून आपके इलेवेंथ हाउस में है और जुपिटर आपके ट्वेल्थ हाउस में रेट्रोग्रेड होके बैठा हुआ है, मतलब उल्टी चाल में है, ठीक है। अब सवाल आपका ये है कि will will my lover be mine.
अरे तो आपकी उम्र है ट्वेंटी प्लस, ठीक है, और अगर आप कहीं पे kundli reading करा जो फ्री ऑफ कॉस्ट है तो कुछ भी पूछ लो, क्या फ़र्क पड़ता है ना भाई। ऐसा है अभी तो एज जो है ना उसमें थोड़ा सा सीरियसली सवाल पूछते तो ज़्यादा बेहतर होता। विल माई लव, आपके प्यार आपको वापस मिलेगा कि नहीं मिलेगा इसके रिगार्डिंग सवाल पूछ रहे हैं तो ठीक है, आपकी मर्जी है, but it's a miss miss of opportunity. But आप लोगों को फ़र्क नहीं पड़ता, ये जनरेशन शायद अपने आप को ओवर अचीवमेंट की तरफ ले जाना चाहता है, ठीक है, आप लोगों की मर्जी। शनि की महादशा चल रही है और शुक्र की अंतर्दशा चल रही है, 2025 तक चलेगी। शनि की महादशा 2034 तक चल रही है। शनि की महादशा चलने के कारण शनि दसवें घर में बैठा हुआ है और राहु के साथ बैठा हुआ है, और शनि की महादशा चलने के कारण यहाँ जो रिलेशनशिप है कहीं ना कहीं रिलेशनशिप को शनि डिले करवा रहा है। शनि दसवें का सात दसवें घर में बैठा हुआ अपने अपनी दसवीं दृष्टि दस सातवें घर में डालता है। तो इस कारण मैं क्या ही बोलूँ, आप रिलेशनशिप के रिगार्डिंग पूछना चाहते हैं, वाह बहुत सही है। तो आपका कहीं ना कहीं मन भटकाव यहाँ पे रहेगा। शुक्र की वजह से आपके रिलेशनशिप को अभी यहाँ पे शुक्र आपका स्ट्रांग भी बैठा हुआ है फोर्थ हाउस में, तो शुक्र की वजह से आपको यहाँ पे बेनिफिट मिलेंगे। शुक्र की वजह से आपको मल्टीपल रिलेशनशिप यहाँ पे मिल सकते हैं, या वही रिलेशनशिप जो रिलेशनशिप आप कंटिन्यू करना चाहते हो वो मिल सकता है। राहु की अभी जो अंतर्दशा चलेगी, शुक्र के अंदर प्रत्यंतर चलेगी राहु की, शनि की महादशा है, राहु शुक्र की अंतर्दशा है और राहु की प्रत्यंतर चलेगी, तो उसके अंडर आपका मार्च तक का रिलेशनशिप का मार्च तक का सिचुएशन थोड़ा सा डामाडोल रहेगा। और उसके बाद हो सकता है गुरु की जब महादशा अंतर प्रत्यंतर चले तो हो सकता है कहीं बाहर से कोई कम्युनिकेशन हो, या किसी पार्टनर का जो पार्टनर हो जो बाहर से रिलेटेड हो, जो आपसे आप आउट ऑफ कास्ट हो या आपसे लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में जाना में हो, ऐसे लोगों से आपका रिलेशनशिप बन सकता है, या डिस्टेंस में जो लोग हैं उनसे आपके रिलेशनशिप बनने के चांसेस है। राहु के समय भी थोड़ा सा हेल्थ इश्यूज रहेगा पार्टनर का, हो सकता है ये कंजक्शन आपके लिए अच्छा रहेगा। आपको अपने रिलेशनशिप में अगर आपको सक्सेस चाहिए, देखा जाए तो शनि वीनस जो है, आपको अगर देखूं दिखाऊं तो अगर आप देखेंगे तो आपके लगन से शुक्र चौथे घर में बैठा हुआ है और चौथे घर से तीसरे घर का मालिक है शुक्र, ठीक है। और शनि भी अगर देखा जाए तो शुक्र दसवें घर का भी मालिक है, सैटर्न दसवें घर का भी मालिक है अगर देखें तो, और शुक्र दसवें घर का मालिक और शनि दसवें घर में बैठा हुआ है। तो अगर देखा जाए तो यहाँ पे कोई भी काम आसानी से नहीं होगा, चाहे वो रिलेशनशिप हो या कुछ और हो। तो आप रिलेशनशिप में जाना चाहते हो तो आपको अपने एफर्ट्स देने पड़ेंगे, अपनी मेहनत करनी पड़ेगी और एक्सपेक्ट करना, उम्मीद मत करिएगा। अगर उम्मीद करेंगे तो शायद और डिले हो जाए। तो अपनी उम्मीदें छोड़ के अपना काम पे ध्यान दीजिए। अगर रिलेशनशिप को लेके भी अगर आप अपने काम पे ध्यान दीजिए, अगर आना होगा तो खुद आएंगी, आपका काम देख के खुद आएंगे, लेकिन आपको मेहनत करनी पड़ेगी। कोई भी चीज़ आप करेंगे रिलेशनशिप रिलेटेड तो मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि शनि की दृष्टि है और वीनस कहीं ना कहीं तीसरा, तीसरे घर का मालिक होके चौथे घर में बैठा हुआ है, और यहाँ पे वीनस कहीं ना कहीं आपको कन्वीनियंस और मेहनत से ही कन-, जो भी मिलेगा मेहनत से मिलेगा, और कन्वीनियंस भी आपको मेहनत से मिलेगी। तो सुख, एक रिलेशनशिप सुख का कारक होता है, तो वो भी मेहनत से ही मिलेगा, आसानी से नहीं मिलेगा। आई होप आपके सवाल का जवाब मिल रहा है। हालांकि मैं चाहता था, चा, आप चाहते तो अच्छे सवालों का जवाब मिल सकते, शायद आपको लगता है जी कि हमारे जैसे astrologer से आपको अच्छे सवाल पूछने की ज़रूरत है नहीं, या आपको ज़्यादा ही परेशान है। खैर क्या ही बोले। अब जो चौथी कुंडली है वो अर्घ्या की है। अर्घ्या की एज है 21 प्लस। अर्घ्या ये आपकी कुंडली है, ठीक है, अर्घ्या की कुंडली है। अर्घ्या की, अर्घ्या का लगन कुंभ लगन है। कुंभ लगन एक देखा जाए तो सेक्रीफाइसिंग लगन होता है कुछ हद तक। तो ये जब तक आप कुछ करते नहीं हैं तब तक आपको कुछ मिलता नहीं है। तो यहाँ पे सेल्फलेसली कुछ करते नहीं है, मतलब करते तो सब कुछ है कोई ना कोई, लेकिन सेल्फलेसली कुछ काम नहीं करते तो आपको कुछ मिलेगा नहीं लाइफ में। तो कुंभ लगन थोड़ा स्ट्रगलिंग लगन है एक तरीके से देखा जाए तो। बहरहाल वैसे अच्छा लगन है, काफ़ी अच्छा लगन है। तो देखा जाए तो यहाँ पे कुंभ लगन में आपके दूसरे घर में मंगल बैठा है, चौथे घर में आपका शनि बैठा है, पांचवें घर में गुरु और राहु बैठा है, आय के घर में ग्यारहवें घर में एकादश में शुक्र, सूर्य और केतु बैठा है, मून और बुध आपके बारहवें घर में बैठे, वयस्क के घर में मून और बुध बैठे हैं। बुध अगर देखा जाए तो यहाँ पे किसके मालिक होके बैठे हैं, एजुकेशन के मालिक होके बैठे हैं और आठवें घर के मालिक होके बारहवें घर में बैठे हैं, ठीक है। और मून चौथे का मालिक होके षष्ठे सिक्स्थ हाउस का मालिक होके ट्वेल्थ हाउस में बैठा है, जो कि ये विपरीत राजयोग की तरह दिखाता है। तो विपरीत राजयोग है, हाँ जी, विपरीत या नीच, मैं भूल गया, सॉरी, माफ़ कीजिएगा, नीच भंग राजयोग बोलते हैं, मैं भूल जा रहा हूँ, माफ़ कीजिएगा, इसके रिगार्डिंग मैं रेक्टिफाई कर दूंगा आपको। बाकी ये राजयोग है आपका, ठीक है। तो अभी आज इतने सारे दिमाग में चलती हैं तो चीज़ें कभी-कभी डिले हो जाती है। तो ये इनका सवाल ये है, थिएटर में ये अभी अच्छा ये एक्टिंग वगैरह करना चाहते हैं। इनका पॉइंट है जी कि मैं एक्टिंग में एक्टिंग करना चाहता हूँ, एक्टिंग स्किल में करना चाहता हूँ। और दूसरा सवाल ये है, क्या दूसरा सवाल है जुपिटर, इनका रिलेशनशिप को लेके दूसरा सवाल है, तो इनका पॉइंट ऑफ व्यू ये है जी कि रिलेशनशिप में ये क्या इनका मतलब कैसा रहेगा इनका रिलेशनशिप का सवाल मैं मिस कर रहा हूँ, यहाँ पे कहीं पे दिखाई नहीं दे रहा है मेरे को। तो ठीक है, पहला है थिएटर रिलेटेड काम और एक्टिंग रिलेटेड काम आप करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते। अरे ये आपकी शुक्र जो है आय के घर में बैठा है, जो कि अच्छा पॉइंट ऑफ व्यू है, और राहु आपके पंचम घर में बैठा है और जुपिटर के साथ बैठा है। हालांकि राहु जुपिटर का गुरु चंडाल योग बनाता है, लेकिन यहाँ पे लगन के मित्र की राशि में दोनों बैठे हुए हैं। जो जिस लगन में बैठे हैं वो दोनों मित्र राशि हैं, दोनों का प्लैनेट जिस राशि में बैठे हैं वो मित्र राशि है। तो इसमें आप आपका अगर देखा जाए तो अगर ये अच्छा है, अगर आप एक्टिंग में करना चाहते हैं तो आप काम कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं एक चीज़ और बता दूँ, ठीक है, अगर आप एक्टिंग या कुछ भी काम करना चाहते हो वो अपने बर्थ प्लेस से दूर करेंगे तो बेहतर रहेगा। बर्थ प्लेस से दूर करेंगे तो आपको अच्छा सक्सेस मिलेगा। अगर एजुकेशन भी अपने बर्थ प्लेस से दूर मिलती है तो अच्छा रहेगा, तो उसमें आपको ग्रोथ मिलेगी। कहीं ना कहीं यहाँ पे बर्थ प्लेस से डिस्टेंस में आपको ग्रोथ के चांसेस दिखाता है। आपको मेहनत आपको भी करनी पड़ेगी। शनि चौथे घर में बैठा है तो आसानी से कुछ नहीं मिलेगा। कन्वीनियंस वगैरह जो भी चीज़ें मिलेंगी तो चौथे घर में जो मिलेगी वो थोड़ा डिले करके मिलेगा। आप अगर टीचिंग में जाते हैं, अगर आप कहीं पे जो जैसे एक्टिंग की टीचिंग वगैरह में चले जाएं या आप उस फील्ड में चले जाएं जहाँ पे आपको सिखा रहे हैं, या आप एक्टिंग करने के बाद आपको सिखा रहे हैं, जो भी आपने लर्न किया उसमें कुछ सिखा रहे हैं, तो आपके लिए बेहतर रहेगा। आपकी एज अभी बहुत कम है, ट्वेंटी वन प्लस है, तो इसके लिए आपका इसमें आपका अभी आप लर्न लर्निंग प्रोसेस में तो आप लर्न कर सकते हैं। आपकी महादशा अभी जो चल रही है वो राहु की चल रही है। जी हाँ, राहु की चल रही है और राहु में गुरु लगेगा। हाँ जी, तो आपकी अंतर्दशा गुरु की लग चुकी है, तो आप लर्निंग प्रोसेस पे चले जाइए, जितना हो सके उतना लर्न करिए चीज़ों को और आप सक्सेस ज़रूर मिलेगा। गुरु अच्छे बैठे हुए हैं, लेकिन हाँ थोड़ा सा कम्युनिके एजुकेशन में थोड़ा सा यहाँ पे डिस्टर्बेंस ज़रूर दिखाता है राहु और केतु का जो कॉम्बिनेशन है। यहाँ पर राहु खुद बैठे हुए पंचम स्थान में, थोड़ा सा कम्युनि बच्चे के रिलेटेड, फैमिली रिलेटेड फ्यूचर में कम्युनिकेशन डिस्टर्बेंस दिखाता है। अब बात करते हैं रिलेशनशिप को लेकर। रिलेशनशिप में मैंने आपका सवाल मिस कर दिया, बट मेरे को जितना ध्यान है आप रिलेशनशिप को लेके ही पूछ रहे थे। तो रिलेशनशिप को लेके मैं यही बोलूँगा जी कि यहाँ पे गुरु चंडाल योग बना पड़ा है, तो अगर आप लव मैरिज वगैरह करना चाहते हैं या रिलेशनशिप में जाना चाहते हैं तो उसमें आपको लॉस होने के चांसेस है, सक्सेस मिलने के कम चांसेस हैं। अगर आप शादी वगैरह करना चाहते हैं तो पेरेंट्स से, अगर पेरेंट्स के हिसाब से करें, क्योंकि अगर देखा जाए तो यहाँ पे सूर्य काफ़ी अच्छे बैठे हुए हैं, आय आय के स्थान में बैठे हुए हैं सूर्य यहाँ पे, और गुरु के घर में बैठे हुए हैं, तो यहाँ पे सूर्य की दृष्टि है। हालांकि रिलेशनशिप भी आप कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे कहीं ना कहीं डिसअपॉइंटमेंट मिलने के चांसेस हैं। तो अगर आप अगर आप अपने पेरेंट्स के हिसाब से चलें या मम्मी पापा के हिसाब से अगर आप आ, कोई रिलेशनशिप करते हैं तो उसमें लॉन्गिटी लॉन्गिविटी ज़्यादा दिखती है, और मदर का इन्फ्लुएंस कहीं ना कहीं रहेगा लॉन्ग टर्म तक। और यहाँ पे मदर के इन्फ्लुएंस होने के कारण भी मैं यही बोलूँगा जी कि आप अपना रिलेशनशिप थोड़ा ध्यान से चलिएगा। अपने पार्टनरशिप के रिलेशनशिप वो थोड़ा एग्रेसिव एग्रेसिव हो सकती है आपकी पार्टनर, तो उसको मैनेज करने की कोशिश करिएगा। और मंगल की भी दृष्टि पड़े तो यहाँ पे रिलेशनशिप को लेकर थोड़ा सा प्रॉब्लम है, परमानेंट रिलेशनशिप नहीं रहेगा, रिलेशनशिप रहेगा काफ़ी अच्छा रहेगा, और अगर लंबा लंबा अगर चला तो लंबा चलेगा, ऐसा मतलब चला तो लंबा चलेगा वो नहीं बनता है उतना। अगर चल गया तो बहुत अच्छी बात है। हो सकता है जी कि राहु की, वैसे भी राहु की महादशा चल रही है, तो अगर चला तो चल सकता है, लेकिन लंबा चलने के चांसेस नहीं दिखते हैं मेरे को, कहीं ना कहीं गैप आ आ सकता है, लेकिन बहुत स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप रहेंगे और जो भी रहेंगे तो उसको आपको कंट्रोल करना पड़ेगा, बिकॉज लॉन्गेविटी अगर नहीं है तो स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप का भी कोई फ़ायदा नहीं है। अपने इमोशंस को कंट्रोल करके चलिए और अभी अपने फोकस करिए अपनी एजुकेशन को लेके, स्किल्स को डेवलप करिए। अभी टाइम बहुत अच्छा है स्किल्स डेवलपमेंट करने का, अपने स्किल्स को डेवलप करिए, उसके लिए आपको लोग आपके लिए बेहतर समय है, वो, वो करिए, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। और आ, मैंने जो राजयोग है आपका वो मैं अभी मेरे दिमाग में थोड़ा सा नहीं आ रहा है, कभी कभी मैं टच नहीं कर पाता हूँ चीज़ों को, तो माफ़ कीजिएगा, लेकिन राजयोग है अगर चंद्रमा छठे घर का होकर बारहवें घर में बैठा है तो ठीक है। ये आखिरी रीडिंग है, ये मेरी कितनी होगी मैंने, ओके एक दो तीन चार पाँच, पाँच लोगों की रीडिंग हो, चार लोगों की रीडिंग हो चुकी है, ये पांचवी रीडिंग है। पांचवी रीडिंग भी अक्षय की है। अक्षय ये आपका चार्ट है, अगर आपको दिख रहा हो तो। अक्षय ये आपका चार्ट है। अक्षय आपके चार्ट में शनि ग्यारहवें घर में बैठा है, मतलब लगन में ही बैठा है और कुंभ लगन है आपकी, और जो कि अच्छा है, ठीक है। और केतु है तीसरे घर में, राहु नवम भाव में बैठा है, पंचम भाव में मून कहाँ बैठा है, अच्छा मून बैठा है पंचम भाव में, मंगल बैठा है सातवें में जो कि रेट्रोग्रेड है, गुरु और शुक्र की कंजंक्शन है जो कि पॉजिटिव कंजंक्शन है देखा जाए तो, और सूर्य और मरकरी बैठे हैं, सूर्य भी स्ट्रांग बैठे हैं, नवांश के मालिक होके भी बैठे हैं, तो सूर्य बैठे हैं और बुध बैठे हैं बारहवें भाव में, ठीक है। तो आपके दो सवाल हैं, स्टोन कौन सा पहन सकता हूँ और मैरिज, ठीक है। आपकी एज है अभी 28 प्लस, ठीक है। तो ये समय आप सवाल पूछ सकते हैं जी कि शादी क्या है, लव क्या है। बिल्कुल इस टाइम पे जो जनरेशन है, ये जो प्रोसेस है हमारे सोसाइटी का, इस पॉइंट पे आके धीरे धीरे शादी के बारे में पूछ लेता है आदमी, तो ठीक है। ये आप सवाल इस एज में पूछें। अब 20-21 साल के लोग शादी और प्यार में डूबे पड़े हैं, ठीक है, हम भी थे, लेकिन इतने डूबे पड़े हैं कि यहाँ अपना करियर छोड़ के पूछ रहे हैं, तो उसका मैं क्या बोल सकता हूँ, ठीक है। तो अक्षय पॉइंट ये है कि मैं जज नहीं कर रहा, बट सवाल ये है कि आप कुछ और भी पूछ सकते थे इम्पोर्टेंट, लेकिन आप लोग नहीं पूछ रहे हैं, ये प्रॉब्लम है। तो आपने पूछा जी कि स्टोन कौन सा पहनूं, जी आप नीलम पहन सकते हैं, नीलम पहन के देखिए। अब दिक्कत यह है नीलम पहनने के साथ आपका पार्टनरशिप में कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन गैप मतलब कम्युनिकेशन गैप देगा और कहीं ना कहीं ये लव मैरिज की तरफ लेके जाएगा। और आप मांगलिक हैं तो मांगलिक चेक करवा के शादी करिएगा, आपका मांगलिक का सिन बनता है। तो ये जो शनि बैठे हैं आपका पहले घर में, ये आप नीलम अपने ही घर में बैठे हैं, अच्छा बैठा हुआ है शनि यहाँ पे, शनि आपको अच्छा पावर देगा, नीलम पहनिए। लेकिन कहीं ना कहीं ये शादी को लेके कहीं पॉजिटिविटी नहीं दिखाता। अगर आप आउट ऑफ कास्ट मैरिज कर रहे हैं या अपनी बर्थ प्लेस से दूर कहीं आउट ऑफ लव मैरिज कर रहे हैं तो ये आपको सपोर्ट देगा शनि। नीलम पहनने पे आपको कोई खास नुकसान होगा नहीं, नीलम पहनने से वैसे भी नुकसान नहीं होगा। देखिए जो कुंडली है उसमें नीलम अगर आप पहन लेते हैं, जो कुंडली उसमें जो होना है वो होगा, ठीक है। नीलम पहनने से यहाँ पे आपको नुकसान कुछ नहीं होगा। आपको जो भी चीज़ें, जो टफ चीज़ें अपनी लाइफ में या जो भी चीज़ें आपको दिक्कत दिख रही है अपनी लाइफ में, हो सकता है उनको लड़ने की ताकत आ जाए, तो ये यहाँ पे आपके लिए पॉजिटिव रहेगा। नीलम, नीलम पहनिए, अपनी वेट के हिसाब से नीलम पहन सकते हैं। शनि की तीसरी दृष्टि कर्म भाव पे पड़ी, कर्म भाव पे सॉरी माफ़ कीजिएगा, मेहनत के भाव पे पड़ रही है, और दसवीं दृष्टि कर्म भाव पे पड़ी और सातवीं दृष्टि पार्टनरशिप पे पड़ी। तो यहाँ पे आप इंडिविजुअली कुछ भी काम कर सकते हैं, कंसल्टेंसी से लेके कुछ भी काम कर सकते हैं। देखिए भाग्येश दसवें घर पे बैठा हुआ है जो कि बहुत अच्छा है, और कन्वीनियंस का मालिक होके भी दसवें घर पे बैठा है। तो यहाँ पे आप कुछ भी काम करिए, आपको शनि यहाँ पे अच्छा लाभ मिलेगा आपको। और शुक्र आपका आपका चौथे और सात नवम घर का मालिक है, जो कि यहाँ पे अत्यधिक शुभ होता है। मैं यहाँ पे ये शुक्र जो है आपके लिए योग कारक प्लेनेट बन जाता है। योग कारक प्लेनेट तो बन जाता है, लेकिन ये मंगल के घर में बैठा है, इसलिए मैंने आपको डायमंड पहनने के लिए नहीं बोला। आप अगर चाहें तो ट्राई कर सकते हैं, बट मैं एडवाइजरी नहीं दूंगा जो कि डायमंड पहनने का, क्योंकि जुपिटर के साथ बैठे हैं। जुपिटर यहाँ पे पैसे को लेके ठीक है, लेकिन हेल्थ को लेके दिक्कत देंगे। तो आपकी जो अभी जो आपका जो अभी प्रोसेस है, अभी आपकी अच्छा शनि की आपकी अंतर्दशा खत्म होने वाली है जुपिटर के समय, अब जुपिटर 2024 में खत्म है, फिर बुध की महादशा लगेगी। तो बर्थ प्लेस से दूर अगर आप कहीं पे भी काम वाम करते हैं, अच्छा आपने पूछा नहीं उन सब लोगों, तो ये सब मैं बोलूँगा नहीं। आप नीलम का सवाल, नीलम पहन सकते हैं। शादी को लेके कॉम्प्लिकेटेड है, मंगल अगर आपका मंग, किसी मांगलिक से शादी होती है तो ठीक, साइमल्टेनियसली जिससे शादी करें वो बर्थ प्लेस से दूर अगर आपकी शादी होती है या बर्थ लव मैरिज होती है, दोनों चीज़ें हों तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, लेकिन फिर भी कॉम्प्लिकेशन रहने के चांसेस हैं, ठीक है। तो उस चीज़ को लेके आपको उपाय करने पड़ेंगे और उम्मीद करता हूँ जी कि उसमें आप उपाय करके आपका अच्छा रहे, अच्छा हो जाए। बट यहाँ पे शनि यहाँ पे लव मैरिज करेंगे तो ही कुछ अच्छा करेगा, बाकी कुछ वो नहीं उतना पॉजिटिव नहीं है। लेकिन नीलम पहनेंगे तो कहीं ना कहीं जो भी कुछ होगा लाइफ में, चाहे नेगेटिव हो पॉजिटिव, उसको लड़ने का पावर मिल जाएगा आपको, उसको समझने का पावर मिल जाएगा, आपकी पर्सनैलिटी बहुत इंप्रूव करेगी। तो नीलम पहन सकते हैं आप, नीली या नीलम पहन लीजिएगा, ठीक है। तो ये आपके लिए है अक्षय जी। आई होप आप सबको मेरी जो kundli reading है वो आप लोगों को मिल जाएगी, लिंक मिले और आप लोगों को रीडिंग समझ में आए हो, जो कि जो मैंने आपको उम्मीद जो समझाने की कोशिश करी है। अगर पसंद आता है तो चैनल शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। धन्यवाद।